और वहीं आपको बतादे मीडिया इंट्रिवु में सीएम अशोग गहलोत ने खरी खरी बाते गई मीडिया इंट्रिवु में सीएम अशोग गहलोत ने खरी खरी बाते कहते वे मोदी के जुम्लों को सच जानती है जनता जुम्ले बाजी से नहीं चलता है देश और ये भी कहा कि आधारपुत मुद्दों के बल पर राजनीती होती है गंगा जमुनी तहजीब का देश भारत भायचारा है कॉंग्रिस का मूल मंतर जिया मुख्यमंतर अशोग गहलोत ने मीडिया में एक इंट्रिवू दिया और इसी के जरिये उन्होंने मोधी सरकार पर जम कर निशाना साधा कहा कि राहुल गांधी का भायचारे पर जोर है लेकिन मोधी जुम्ले बाजी से बाज नहीं आते और साथ ये भी कहा कि भाजपा को हिनित हुए और राम मंदिर सिर्फ चुनाओं के दोरान याद आता है इन मुद्दों पर भाजपा एक्सपोज हो चुकी है और जनता मोधी सरकार का भाजपा का सच जानती है छे हजार उपए गरीब के जेब में आना एक गेम चेंजर और साथ ये भी कहा कि गाओं के गरीब तक भी पैसा नहीं पहुंचा लेकिन मोधी ने हमेशा ही जनता को गुम्रा किया और मुख्यमंतर अशोग गैलोत ने ये भी कहा कि डेमोक्रसी मोधी सरकार के राज में खत्रे में है जी आपको बता दे मुख्यमंतर अशोग गैलोत ने एक मेडिया में दीवे दीवे इंटर्वी में मोधी सरकार पर जमकर निशाना साधा खरी खरी बाते कही कहा कि जुमले बाजी से देश नहीं चलता मोदी जी आधार भुत मुद्दों के बल पर राजनिती करो